अगर किसी व्यक्ति के साथ पुलिस ने बदतमीजी की है, गाली गलौज की है या उसके थप्पड़ मारा है तो इसका क्या कानूनी समाधान है, आज मैं इस वीडियो के माध्यम से आपको बताता हूं। सबसे पहले आप ये समझिए कि इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन का आर्टिकल 21 ये कहता है कि आपको पूरी गरिमा के साथ अपना जीवन जीने का अधिकार है और कोई भी व्यक्ति आपके इस राइट का वायलेशन नहीं कर सकता। लेकिन फिर भी ये देखा गया है कि पुलिस वाले आमतौर पर पुलिस स्टेशन के अंदर और पुलिस स्टेशन के बाहर भी लोगों के साथ बदतमीजी कर देते हैं और वो इतनी हिम्मत नहीं रखते कि ऐसे पुलिस वालों के खिलाफ कार्रवाई कर सकें। लेकिन ये ध्यान रखिए, अगर आपको कानून की पूरी तरह से जानकारी है तो आप ऐसे पुलिस वालों के खिलाफ कंप्लेंट भी कर सकते हैं और उनकी वर्दी भी उतरवा सकते हैं। सबसे पहले आप ये समझिए कि section 46 of criminal procedure code ये कहता है कि अगर कोई पुलिस वाला आपको अरेस्ट भी करना चाहता है तो भी वो आपको हाथ नहीं लगाएगा, आपको अरेस्ट करने का रीजन बताएगा और आपको शांतिपूर्वक अरेस्ट करेगा। अनलेस एंड अनटिल आप उसके इस कार्य में विरोध पैदा कर रहे हैं, आप अरेस्ट को किसी भी बलपूर्वक रोकने की कोशिश कर रहे हैं, तो फिर वो आपके ऊपर बल का प्रयोग कर सकता है। लेकिन एक आम सिचुएशन के अंदर ऐसा सोचा भी नहीं जा सकता कि एक पुलिस वाला किसी व्यक्ति को थप्पड़ मारेगा। तो सेक्शन 46 ऑफ सीआरपीसी आपको पता होना चाहिए। अगर किसी व्यक्ति के थप्पड़ मार दिया गया है तो सबसे पहला स्टेप यह है कि आपको अपने आसपास की सिचुएशन में देखना है, सराउंडिंग में देखना है कि क्या कोई सीसीटीवी कैमरा लगा हुआ था जिससे आप किसी भी तरह की एविडेंस कलेक्ट कर सकें। अगर कोई सीसीटीवी कैमरा लगा है तो ये ध्यान रखिए कि अब आप उस पुलिस वाले की वर्दी उतरवाने जा रहे हैं। लेकिन कुछ सिचुएशन ऐसी भी होती है जहां पर सीसीटीवी कैमरा नहीं है, आपके पास कोई भी एविडेंस नहीं है, लेकिन उसके बावजूद भी आप बिना किसी सबूत के सिर्फ अपने साथ हुई भी वारदात के दम पर आप नियरेस्ट पुलिस स्टेशन के अंदर एक कंप्लेंट रजिस्टर्ड कर सकते हैं। अब सवाल ये उठता है कि पुलिस वालों से कौन लड़ने जाएगा, पुलिस बहुत पावरफुल होती है और एक आदमी पुलिस से नहीं लड़ सकता। तो ये ध्यान रखिए कि Indian penal code, criminal procedure code और इंडियन एविडेंस एक्ट ने आपको ऐसे ऐसे सेक्शंस और ऐसी पावर्स दे रखे हैं जिनके खिलाफ, जिससे आप किसी भी पुलिस वाले की बदतमीजी के खिलाफ आप उसके खिलाफ एक्शन ले सकते हैं। अगर आपने पुलिस स्टेशन में कंप्लेंट कर दी है और पुलिस आपके कंप्लेंट के ऊपर कार्रवाई नहीं कर रही है तो section 166 A of Indian penal code ये कहता है कि अगर कोई पुलिस वाला आपकी कंप्लेंट पर कार्रवाई नहीं कर रहा है, उसके ऊपर एफआईआर रजिस्टर्ड नहीं कर रहा है, तो ऐसे पुलिस वाले के खिलाफ भी एफआईआर रजिस्टर्ड हो सकती है। अगर आपकी कंप्लेंट देने के बाद भी पुलिस कार्रवाई नहीं कर रही है तो ये ध्यान रखिए कि अभी आपके लिए तमाम रास्ते बंद नहीं हुए हैं। आप डीसीपी को भी कंप्लेंट दे सकते हैं और डीसीपी को कंप्लेंट देने के बाद भी अगर आपकी कंप्लेंट पर कार्रवाई नहीं हुई है तो सेक्शन 190 सीआरपीसी के तहत आप मजिस्ट्रेट के सामने भी अपनी कंप्लेंट दे सकते हैं और मजिस्ट्रेट के पास पूरी पावर है कि वो ऐसे मैटर्स में कॉग्निजेंस ले सकता है। कॉग्निजेंस का मतलब होता है संज्ञान लेना। अगर आपकी कंप्लेंट में दम है तो फिर उस पुलिस वाले के खिलाफ कार्रवाई करने के ऑर्डर मजिस्ट्रेट साहब भी दे सकते हैं। ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट के सामने एक केस आया, मोतीलाल सोंगारा वर्सेस प्रेम प्रकाश उर्फ पप्पू 2013 का ये मैटर, जिसमें सेक्शन 191 बी को उन्होंने डिफाइन करते हुए ये बताया कि अगर कोई पुलिस कोर्ट के अंदर चार्जशीट जमा करती है और वो इन्वेस्टिगेशन बंद करती है, किसी भी व्यक्ति के खिलाफ वो कोई आरोप अगर नहीं शो करती है और क्लोजर रिपोर्ट भी फाइल करना चाहती है, तब भी अगर मजिस्ट्रेट को ये लगता है कि इस व्यक्ति के खिलाफ केस चलाया जाना चाहिए तो मजिस्ट्रेट के पास पूरी पावर है कि वो ऐसे व्यक्ति के खिलाफ, मुलजिम के खिलाफ कार्यवाही करे और उसके ऊपर केस चलाए। तो फ्रेंड्स, आपके पास बहुत सारी ऐसी remedies Indian Penal Code, Constitution of India, Criminal Procedure Code और इंडियन एविडेंस एक्ट के अंदर हैं, जिनके तहत आप किसी भी पुलिस वाले के खिलाफ जाकर उसके खिलाफ एफआईआर रजिस्टर्ड करा सकते हैं और उसकी वर्दी उतरवा सकते हैं। इसके साथ ही साथ एक और रेमेडी जो आपके पास अवेलेबल है कि बहुत सारी गवर्नमेंट बॉडीज ऐसी हैं जो एक आम इंसान की हेल्प के लिए बनाई गई है। अगर आपको लगता है कि आप गरीब हैं, आपके पास इतनी ताकत नहीं है, इतना साहस नहीं है कि आप पुलिस से लड़ सकें, तो आप स्टेट ह्यूमन राइट कमीशन भी जा सकते हैं। हर राज्य के अंदर मानवाधिकार आयोग बनाए गए हैं जो किसी भी व्यक्ति के अगर मानवाधिकार का वायलेशन हुआ है, फंडामेंटल राइट्स का वायलेशन हुआ है, तो ऐसे आयोग आपकी हेल्प करते हैं। वो आपको बहुत अच्छी लीगल सपोर्ट प्रोवाइड करते हैं, आपको एडवोकेट्स भी प्रोवाइड करते हैं जो आपके बिहाफ पर आपके लिए फाइट भी करते हैं। तो फ्रेंड्स, ये एक वीडियो मैंने आपको बनाया है, इसमें अगर कोई ऐसी चीज़ है जो आपकी समझ में नहीं आई तो आप मुझे इनबॉक्स में लिखिए, जिसका मैं आपको टाइमली रिप्लाई करने की कोशिश करूंगा। लास्ट में मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज इसे लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करें। Thank you.